दोस्तों, क्या आपको पता है कि 1960 के दशक में महिलाओं का pregnancy test कैसे होता था? दवाओं के पत्ते पर लाल रंग की धारी ही आखिर क्यों होती है? और तो और स्कूल बस को पीले रंग का पेंट ही क्यों किया जाता है? तो दोस्तों, ऐसे ही दिमाग को चकरा देने वाले रैंडम और interesting fact को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और BELL icon के घंटी को भी दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें ताकि नई वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। चलिए शुरू करते हैं। fact नंबर 1, गूगल के संस्थापक। सन 1999 में गूगल के संस्थापक ने $1 मिलियन में से भी अधिक के लिए एक्साइड को बेचने के इच्छुक हो गए थे। यानी कि जो गूगल की जो साइट है वो एक्साइड को बेचने के इच्छुक हो गए थे मात्र सिर्फ $1 मिलियन में, लेकिन एक्साइड ने उन्हें ठुकरा दिया था। आज अगर वो नहीं ठुकराते तो गूगल आज इतना बड़ा नहीं बन पाता, या फिर उनकी ये कहें कि एक्साइड ने जो गलती करी वो गूगल के लिए बहुत फायदेमंद हुई। fact नंबर 2, क्या आप जानते हो या आपने कभी कोशिश की है कि एक गिलास पानी में जब भी आप एक मुट्ठी नमक डालते हो तो पानी का स्तर कम हो जाता है? वास्तव में एक गिलास में पानी की कुल मात्रा एक मुट्ठी नमक डालने से 2% तक कम हो जाती है। fact नंबर 3, क्या आपको पता है कि 1960 के दशक में pregnancy test कैसे होते थे? आज महिलाओं को अगर pregnancy test कराना होता है तो मार्केट में कई प्रकार की प्रेगनेंसी किट उपलब्ध है, परंतु 1960 के दशक में विश्वसनीय स्तर पर pregnancy test करने के लिए एक महिला के मूत्र और मेंढक से किया जाता था। अर्थात एक महिला के मूत्र को इंजेक्शन में लेने के बाद मेंढक में इंजेक्ट किया जाता था। यदि मेंढक 12 घंटे के भीतर ओव्यूलेट करता है तो महिला गर्भवती है। क्यों दोस्तों, इसने तो दिमाग हिला डाला, कमेंट करके जरूर बताएं। fact नंबर 4, क्या आप जानते हैं आखिर क्यों पूरी दुनिया में 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है? क्या है इसके पीछे की वजह? दरअसल साल 1917 में जो युद्ध के दौरान रूस की महिलाओं ने ब्रेड एंड पीस यानी खाना और शांति की मांग की। महिलाओं की हड़ताल ने वहां के सम्राट निकोलस को पद छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया और अंतरिम सरकार ने महिलाओं को मतदान का अधिकार दे दिया। उस समय रूस में जूलियन कैलेंडर का प्रयोग होता था। जिस दिन महिलाओं ने यह हड़ताल शुरू की थी वह तारीख 23 फरवरी थी, लेकिन ग्रेगोरियन कैलेंडर में यह दिन 8 मार्च का था और उसी के बाद से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाने लगा। कई देशों में इस दिन महिलाओं के सम्मान में छुट्टी दी जाती है। fact नंबर 5, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि प्लास्टिक की बोतल में नीचे की तरफ कुछ त्रिभुज बना होता है और उस पर कुछ नंबर लिखा होता है जिसे हम कोड भी कहते हैं? ऐसा क्यों होता है? इन नंबर्स का क्या अर्थ है? इन्हें क्यों लिखा जाता है? दरअसल इसे रेजिन आइडेंटिफिकेशन कोड यानी RIC कहते हैं। रेजिन का अर्थ है राल या पदार्थ जिससे प्लास्टिक बना होता है, यानी कि प्लास्टिक कई प्रकार के पदार्थों या रेजिन से बन सकता है। विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक के लिए कोड की संख्या 1 से 7 तक होती है। यह कोड जानकारी देता है कि खतरे वाले रेजिन या खतरे वाले प्लास्टिक कौन कौन से हैं। वहीं 1 से लेकर तक के कोड किसी स्पेसिफिक प्लास्टिक पॉलीमर की पुष्टि करता है और कोड 7 एक जनरल श्रेणी है जिसमें वो सभी प्रकार के प्लास्टिक आ जाते हैं जो 1 से 6 तक में नहीं आते हैं। इसी बात पर दोस्तों एक लाइक वीडियो को जरूर करें। fact नंबर 6, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि स्कूल बस को पीले रंग का पेंट क्यों किया जाता है? लाल रंग आमतौर पर सावधानी के साथ जुड़ा हुआ है, फिर भी लाल रंग उसको नहीं किया जाता क्योंकि लाल रंग जो होता है अलर्ट करता है, इसलिए वह स्कूल बस को पेंट करने की अच्छा विकल्प नहीं होगा। और सफेद रंग भी सामान्य है, लेकिन पीला रंग एक ऐसा रंग है जिसे हम आसानी से बहुत दूर से देख सकते हैं। बारिश हो, कोहरा हो, ओस में भी हम इस रंग को आसानी से देख पाते हैं। इतना ही नहीं, यदि हम बहुत सारे रंगों को एक साथ देखें तो पीला रंग सबसे पहले हमारा ध्यान आकर्षित करता है। बाकी रंगों की तुलना में पीले रंग में 1.24 गुना ज़्यादा आकर्षण होता है और अन्य किसी भी रंग की तुलना में ये आंखों को जल्दी दिखाई देता है। भले ही आप सीधा ना देख रहे हों तब भी आप आसानी से पीले रंग को देख पाते हैं। इसलिए स्कूल बस को पीले रंग से पेंट किया जाता है ताकि हाईवे पर एक्सीडेंट की संभावना ना के बराबर हो, ताकि बच्चे सेफ्टी से अपने घर पहुंच सकें। fact नंबर 7, दोस्तों दवाओं के पत्ते पर लाल रंग की धारी क्यों होती है? दवा के स्ट्रिप पर लाल रंग की धारी का मतलब यह है कि डॉक्टर के पर्चे के बिना इस दवा का ना तो बेचा जा सकता है और ना ही इस्तेमाल किया जा सकता है। एंटीबायोटिक दवाओं के दुरुपयोग की जांच करने के लिए दवाइयों के पैक में लाल धारी की दी जाती है और उसे अन्य दवाओं से अलग करती है। स्ट्रिप पर लाल धारी देने का उद्देश्य टीबी, मलेरिया, पेशाब से संबंधित संक्रमण और यहां तक कि HIV सहित कई गंभीर बीमारियों के लिए बिना डॉक्टरी परामर्श के या सीधे दवा की दुकान से एंटीबायोटिक दवा की खरीद की बिक्री पर रोक लगाना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक जरूर करना और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बगल वाली घंटी को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लेना ताकि आगे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।